Hey everyone, welcome back to our channel. छोटे छोटे small small sentences. Number one और पहला सेंटेंस है, तुमने उससे क्या कहा। तुमने उससे क्या कहा। ये सिंपल पास्ट का इंट्रोगेटिव डब्ल्यू एच वाले वाक्य हैं। What did you say to her. अगर वो लड़की है तो हर लिखेंगे, अगर लड़का है तो हिम लिखेंगे। तुमने उससे क्या कहा, What did you say to her. Number two, मैं आपको जल्द ही बताऊंगा। मैं आपको जल्द ही बताऊंगा। I will tell you soon. I will tell you soon. Number three, क्या तुम चिल्लाना बंद करोगे। क्या तुम चिल्लाना बंद करोगे। Will you stop yelling. Will you stop yelling. Yelling means भी चिल्लाना होता है। Will you stop shouting भी आप लिख सकते हैं। नंबर फोर और अगला सेंटेंस है, वह तुम्हें बुला रहा है। वह तुम्हें बुला रहा है। He is calling you. He is calling you. वह तुम्हें बुला रहा है। He is calling you. Number five और अगला सेंटेंस है, वह उसे बुला रहा है। अगर आपको बोलना है कि वह उसे बुला रहा है, He is calling her. अगर लड़की है तो हर, अगर लड़का है तो him. He is calling her. Number six, तुम कभी नहीं सुधरोगे। तुम कभी नहीं सुधरोगे। You will never change. You will never change. तुम कभी नहीं सुधरोगे। You will never change. Number seven और अगला वाक्य है, दोबारा ऐसे मत करना। दोबारा ऐसे मत करना। Don't do this again. दोबारा ऐसे मत करना। Don't do this again. दोबारा ऐसे मत करना। Don't do this again. Number eight और अगला वाक्य है, मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ। मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ। I am not such a person. I am not such a person. Number nine और अगला वाक्य है, लिख के ले लो। जैसे आप किसी से बोल रहे हैं लिख के ले लो, ऐसे ही होगा। तब हम उसे इंग्लिश में लिखेंगे मार्क my word. लिख के ले लो, मार्क my word. रोज बोले जाने वाले sentences से प्रैक्टिस करके आप इंग्लिश बोलना सीख सकते हैं। नंबर टेन और अगला वाक्य है, यह क्या बदतमीजी है। यह क्या बदतमीजी है।
What the hell, यह क्या बदतमीजी है। What the hell, what the hell, यह क्या बदतमीजी है। नंबर इलेवन, अगला वाक्य है, यह एक अजीब इत्तेफाक है। यह एक अजीब इत्तेफाक है। This is a strange coincidence. This is a strange coincidence. Coincidence means इत्तेफाक। नंबर ट्वेल्व और अगला वाक्य है, मुझे इसकी आदत है। मुझे इसकी आदत है। हम ऐसे sentences रोज बोलते कि मुझे इसकी आदत है। I am used to it. मुझे इसकी आदत है, इसमें यूज्ड टू का यूज होगा। I am used to it. Number thirteen, मुझे रोको मत। मुझे रोको मत। Don't interrupt me. Don't interrupt me. मुझे रोको मत। Don't interrupt me. मुझे रोको मत। Don't interrupt me. Don't interrupt me. Number fourteen, कोई भी ले लो। जब हमसे कोई पूछता है कि कौन सा लूँ, तब हम ऐसे sentences बोलते हैं कि कोई भी ले लो। Take any one. Take any one. Number fifteen, अगला वाक्य है, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मेरी तबीयत ठीक नहीं है। अगर आपकी तबीयत ठीक नहीं होती है तब आप ऐसे बोलते हैं कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तब आप उसे इंग्लिश में बोलेंगे I am not well. I am not well. मेरी तबीयत ठीक नहीं है, I am not well. Number sixteen और अगला वाक्य है, मैं बाद में कर दूंगी। अगर आपको कोई काम दिया है और आप बोलते हैं मेरी तबीयत ठीक नहीं है, I am not well, मैं बाद में कर दूंगी। I will do it later. I will do it later. Number seventeen, मेरा मूड नहीं है। मेरा मूड नहीं है। I am not in the mood. मेरा मूड नहीं है। I am not in the mood. Not in the mood. Number eighteen, अगला वाक्य है, तुम अकेली नहीं हो। तुम अकेली नहीं हो। तुम अकेली नहीं हो। You are not alone. You are not alone. तुम अकेली नहीं हो। You are not alone. Number nineteen, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं तुम्हारे साथ हूँ। I am with you. मैं तुम्हारे साथ हूँ। I am with you. तुम अकेली नहीं हो। You are not alone. मैं तुम्हारे साथ हूँ। I am with you. मैं तुम्हारे साथ हूँ। I am with you. Number twenty, और अगला वाक्य है, हमेशा नम्रता से बात करो। नम्रता से बात करो मीन्स प्यार से बात करो, धीरे से बात करो, हमेशा नम्रता से बात करो। Always talk politely, always talk politely. Number twenty one, अगला वाक्य है, क्या तुम मुझसे डरते हो? अगर आप किसी से डरते हो तो वो सामने वाला इंसान आपसे पूछता है क्या तुम मुझसे डरते हो, तब आप उसे इंग्लिश में बोलेंगे are you scared of me, are you scared of me.